Hello everyone, welcome back my channel. So guys, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ये प्यारी सी makeup look जो मैंने आज क्रिएट की है। आज की makeup look में मैंने थोड़ी Smokey eye look जो क्रिएट की है। I hope आपको अच्छी लगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो गाइस, सबसे पहले यहाँ पे अपने मैंने अपना फेस वॉश अच्छे से कर लिया। उसके बाद में यहाँ पे मैं टोनर अप्लाई कर रही हूँ। जब भी आप मेकअप करो तो मेकअप करने से पहले अपना जो स्किन केयर है वो ज़रूर करना चाहिए, ताकि जो भी आप फाउंडेशन वगैरह लगाएं वो आपकी स्किन को ज़्यादा डैमेज ना करें। और उसके बाद यहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ गुड वाइब्स का रोज़ हिप का जो सीरम है वो मैं अच्छे से पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी, ताकि जो हमारा फाउंडेशन है, जो हमारा मेकअप है वो लॉन्ग टाइम तक स्टे करे हमारे फेस पे और जो हमारा फाउंडेशन है वो ज़्यादा केकी ना लगे। और यहाँ पे मैं जो प्राइमर है वो यूज़ कर रही हूँ कलर बार का। तो आपने मोस्टली देखा होगा जो बड़े यूट्यूबर्स हैं उन्हीं उनके सभी के पास एक कलर बार का जो प्राइमर है सबके पास होता है। मैं फ़र्स्ट टाइम यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। और उसके बाद मैं यहाँ पे बायोटिक की लिप बाम यूज़ कर लूँगी आपको अपने लिप्स को अच्छे से मॉइस्चराइजर करने के लिए। तो आज मैं जो मेकअप करने वाली वो करने वाली हूँ गार्नियर की जो बीबी क्रीम है वो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। मैं पूरे फेस पे ऐसे छोटे छोटे डॉट्स बना के इसको अप्लाई कर रही हूँ। और ये जो जो गार्नियर की बीबी क्रीम है वो फर्स्ट टाइम यूज़ करें इसको। और अब अच्छे से हम ब्यूटी ब्लेंडर को अच्छे से पानी में अच्छे से भिगो के इसको अच्छे से निचोड़ के और उसके साथ ही हमने जो अपनी फाउंडेशन है, जो हमारी क्रीम है बीबी क्रीम, जो भी जो भी बीबी सी सी जो भी आप क्रीम अप्लाई कर रहे हो उसको अच्छे से ब्लेंड करना है आपको ब्लेंडर की हेल्प से, एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से। सो मैं यहाँ पे अच्छे से कर रही हूँ। तो आप देख रहे होंगे जो ये बीबी क्रीम है गार्नियर की, इसकी कवरेज इतनी अच्छी नहीं है। जो मेरे फेस पे देख रहे हो एक दो निशान हैं वो अभी भी ऐसे ही दिखाई दे रहे हैं। तो आ, मैं जो थोड़ा गर्दन पे भी इसको अप्लाई कर लूँगी। और उसके बाद यहाँ पे मैं कंसीलर अप्लाई करूँगी ताकि जो मेरे you know face पे जो दाग धब्बे हैं वो दिखाई ना दे। कंसीलर हम इसीलिए यूज़ करते हैं जो हमारे फेस पे जो भी पिगमेंटेशन हो, अंडर आइज़ में डार्क सर्कल हो, तो उसी के लिए हम यूज़ करते हैं। और उसके बाद मैं ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से इस कंसीलर को अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी आइज़ पे भी, क्योंकि हमें आई शेडो भी लगानी है, तो इसलिए आई शेडो के लिए भी हमें you know concealer अच्छे से अप्लाई कर लेना चाहिए।
और उसके अप्लाई देख आप देख सकते हो कंसीलर अप्लाई करने के बाद कोई भी मेरे फेस पे दाग धब्बा नहीं दिखाई दे रहा। उसके बाद यहाँ पे मैं लैक्मे का कॉम्पैक्ट यूज़ कर रही हूँ ताकि जो आपका जो आपने बेस बनाया अपने फेस पे वो अच्छे से पैक हो जाए और सेट हो जाए। अब मैं यहाँ पे फिल कर रही हूँ अपनी आईब्रोज़, और आईब्रोज़ को फिल करने के लिए जो मैं हमेशा यूज़ करती हूँ, मेरा most favourite eye gel liner है, आ, उसी की हेल्प से मैं अपने आईब्रोज़ को फिल कर ले रही हूँ। यहाँ पे आपको जिस भी शेप में अपने आईब्रोज़ रखनी है वो इसकी हेल्प से आप इजीली कर सकते हो। अगर आपको पेंसिल से करना अच्छा लगता है तो आप पेंसिल से भी कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे मैं अपनी आई शेडो क्रिएट करूँगी। अब सबसे पहले जो मैंने स्विस ब्यूटी की आई शेडो पैलेट ली है और उसमें से एक जो कलर है वो पिक कर लिया है। आज वैसे मैं Smokey eye look create करने वाली हूँ। गाइस मैं भी जस्ट फ्रेशर हूँ, मैं कोई प्रोफेशनल आर्टिस्ट नहीं, मेकअप आर्टिस्ट नहीं हूँ। जस्ट मैं अभी इन चीज़ों को सीख रही हूँ। तो कोई गलती हो तो प्लीज़ इग्नोर करना। और यहाँ पे जो स्विस ब्यूटी का जो आई जेल लाइनर था उसी की हेल्प से मैं यहाँ पे आई शेडो क्रिएट कर रही हूँ। इस वाले की ना पिगमेंटेशन बहुत अच्छी है, आप देख सकते हो कैसे इजीली ब्लेंड हो जा रहा है। और उसके बाद मैं जो लाइनर वाला हिस्सा था उसी की हेल्प से मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही थी, बट इससे इतनी अच्छी शेप नहीं बनी। तो जो liquid liquid eye gel liner gel eyeliner था उसी को मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ ताकि जो अच्छी सी साइन आ सके। आप देख सकते हो डिफरेंस आपको दिखाई दे रहा है दोनों आइज़ में, ये कितना ब्लैक है, एकदम ब्लैक, प्योर ब्लैक है। जिस तरह की भी आईज़ आपको Smokey आईज़ लुक क्रिएट करनी है उसके अकॉर्डिंग, अगर आपको थोड़ा मीडियम रखना है तो उसके अकॉर्डिंग आप कलर चूज़ कर सकते हो। बट यहाँ पे मैं first time smoky eye create कर रही हूँ तो I don't know <laughs> कैसा होगा। आप कमेंट से ज़रूर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा है। I know मुझे पता है कैसी बनी है, फिर भी मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पे लैक्मे का काजल अप्लाई कर लूँगी। उसके बाद यहाँ पे वैसे तो यहाँ पे मुझे आईलाइनर लगाने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैं थोड़ा सा यहाँ पे विंग क्रिएट कर लूँगी ताकि you know अधूरा अधूरा सा ना लगे आइज़ पे।
देखिए मैंने दोनों आइज़ पे कर लिया और अब इसके बाद मैं मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ। यहाँ पे मैं मेबलिन का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। काफ़ी अच्छा है मस्कारा ये, अफोर्डेबल भी है। और उसके बाद आती है बात कंटूरिंग की। आपको एक छोटी सी लाइन ड्रॉ करनी है अपने कान से लेके अपने चिक एरिया तक। इससे क्या होता है, जो आपका फेस है ना वो थोड़ा पतला दिखाई देने लग जाता है। और अपनी नोज़ को भी आप अच्छी सी शेप दे सकते हो। जिन लोगों की नोज़ थोड़ी you know heavy होती है जैसे मेरी है, तो आप इसको पतला कर सकते हो, एक शेडो क्रिएट कर सकते हो। और इसको अच्छे से आपने ब्लेंड कर लेना है ऊपर की तरफ। ऐसे ही मैं जो और एरिया है वहाँ से भी मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। आप देख सकते हैं कि नोज़ पे कैसे मतलब कि इतनी अच्छी सी शेडो क्रिएट हो गई है। जिन लोगों को डबल चिन की प्रॉब्लम है वो भी अच्छे से यहाँ पे कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे मैं ब्रोंज़र यूज़ कर रही हूँ। जो मैंने कंटूरिंग की थी यहाँ पे मैं पाउडर कंटूर कर रही हूँ ताकि वो अच्छे से और डिफाइन हो जाए। और उसके बाद यहाँ पे मैं थोड़ा सा हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ। जो भी एरिया आपको हाईलाइट करना है, जहाँ पे मैंने कंटूर किया था उससे नीचे वाला एरिया थोड़ा सा हमें you know थोड़ा सा हाईलाइट करना होता है अलग से दिखाने के लिए थोड़ा सा, ताकि वो पूरा फेस है जो एक जैसा ना लगे, वो थोड़ा सा नोज़ को भी। और उसके बाद यहाँ पे मैं लैक्मे का ब्लशर यूज़ कर रही हूँ। इसकी पिंक शेड है वो वाली यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पे। और आपने ब्लशर यूज़ करना है स्माइल करते हुए ऊपर की तरफ। एकदम आपको ज़्यादा कलर पिक नहीं करना, थोड़ा थोड़ा करके आपने अपने ब्लशर को अप्लाई कर लेना है। थोड़ा सा नोज़ पे भी आप कर सकते हो। और यहाँ पे हाइलाइटर, हाइलाइटर ज़रूर अप्लाई किया करो, विदाउट हाइलाइटर मेकअप कंप्लीट हो ही नहीं सकता। देखिए हाइलाइटर लगाते ही फेस पे कितनी ज़्यादा चमक आ गई है। जो एरिया आपको you know highlight करना है वहाँ पे आप हाइलाइटर यूज़ कर सकते हो।
ये हो गया मेरा मेकअप कंप्लीट। और उसके बाद यहाँ पे मैं लिप लाइनर यूज़ कर लूँगी। ये वेट एंड वाइल्ड का आई थिंक लिप लाइनर था, काफ़ी अच्छा लिप लाइनर था। और यहाँ पे मैं लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ, आई थिंक एन वाई बी की। इसका कलर भी बहुत प्यारा है। और यहाँ पे मैं आई लैशेज़ यूज़ कर लूँगी। सो गाइज़, ये होगी मेरी फाइनल लुक, makeup look. तो जो भी मुझसे you know दे, आप देख सकते हो मुझे जो आई लैशेज़ अभी लगानी नहीं आती है, बट मैं फिर भी कोशिश करती हूँ ताकि वो अच्छे से सेट हो जाए। तो ये मेरी फाइनल लुक है, मैंने बहुत कोशिश की है, इसमें बहुत मेहनत की है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। मेरे चैनल में पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। So thank you for watching.